तो hello friend, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Galaxy के कुछ ऐसे हिडन टिप्स या Tricks, या बोल सकते हैं कुछ ऐसे hidden features जिसको यूज़ करके आप अपने मोबाइल में जो आपको कॉम्प्ली कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें लगती हैं आप उसको ईजिली कर पाएंगे। और कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा, बिल्कुल छोटे छोटे टिप्स होंगे, शायद आपको उसमें से कुछ पता हो और कुछ आपको नहीं पता होंगे। तो इसलिए दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों सबसे पहला जो टिप बताने वाला हूँ या ट्रिक बताने वाला हूँ दोस्तों, उसके लिए क्या होता है, जैसे आप देख रही हैं होम स्क्रीन में मेरी इतनी सारी ऐप दिख रही हैं। अब किसी ऐप को मुझे अगर मान लीजिए ये वाले ऐप को मुझे यहाँ पर लेके आना है तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, उसको क्लिक करना होगा और पकड़ के रख के धीरे धीरे यहाँ तक ले उसको लेके आना पड़ेगा। तो मैं आपको एक सिंपल ट्रिक बता रहा हूँ जिससे आप इजीली उसको ले जाएंगे। लाइक अब मुझे यहीं से उसको ऊपर लेके जाना है तो सिंपल मैंने उसको प्रेस करके रखा, उसको अब मैंने यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर आ चुका है। सिंपल ही आप मुझे वापस यहीं लाना है। आप देखिएगा ये मैंने फिंगर यहाँ पर टच करी हुई है, आपको देखिए दोबारा बताता हूँ। जैसे मान लो उसको मुझे ऊपर लेके जाना है, ये मैंने फिंगर सीधा यहाँ पर मैंने टच करा हुआ और यहाँ पर पकड़ लिया तो ये ऊपर पहुँच गया। वापस नीचे लेके आना है तो वापस यहाँ पकड़ो और यहाँ छोड़ दिया। जहाँ तक आप उसको पकड़ के रखेंगे उसके बाद दूसरी जगह आप वहाँ फिंगर रख लेंगे तो वो वहाँ पर पहुँच जाएगा। आप देखिए जैसे ये दबा के रखा और ये आप देख सकते हैं कितने, कितना फास्ट मूव हो रहा है, कितना फास्ट, कितना फास्ट मूव हो रहा है कि दो सेकंड में आप देखेंगे ऊपर नीचे कहाँ भी वो ईजीली हो जा रहा है। सिंपली आपने यूँ प्रेस करा और यूँ रखा और ये वहाँ पर हो गया। तो बहुत ही यूनिक है, बहुत ही ईजीली आप देख सकते हैं। आपने यहाँ पकड़ सकते, जैसे मैंने गैलरी को पकड़ा और आप देखेंगे यहाँ पर ऊपर तक पहुँच चुका है। तो बहुत ही ईजीली आप उसको ऊपर नीचे कहीं भी मूव कर सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी किसी को ऊपर ड्रैग करने में प्रॉब्लम आ रही है, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा फीचर है। उसके बाद दोस्तों एक और फीचर जो बताने वाला हूँ या टिप बताने वाला हूँ, तो दोस्तों दूसरा टिप जो है दोस्तों ये बता रहा हूँ कि देखा होगा आपने इतनी सारी, जैसे मैंने ऐप डाउनलोड कर ली है, बहुत सारे लोग ऐप डाउनलोड कर लेते हैं और उसको अरेंज करने में बहुत बार प्रॉब्लम होती है, क्योंकि ढूंढने में आप चाहते हैं कि आपकी जो ऐप्स है जो आप ज़्यादा यूज़ करते हैं वो ईजिली अपने पास तक ले आए और उसको ईजिली एक्सेस कर सकें। तो लाइक आपने कोई ऐप को अभी डाउनलोड करा, आपने उसको मूव करना है तो आप उसको प्रेस करके रखेंगे और एक एक करके आपको क्या करना रहेगा, एक एक करके उसको यूँ करके आप मूव करके जहाँ पर लेके आना चाहें वहाँ ला सकते हैं। बट इसमें बहुत प्रॉब्लम होती है और बहुत टाइम लग जाता है क्योंकि बहुत सारी ऐप्स होती हैं। तो मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ, उसके लिए आपको करना क्या होगा, जैसे ही आप उसको प्लेस करके रखेंगे तो आप देखेंगे आपको एक यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है, या थोड़ा सा ब्लर हो रहा है, आप यहाँ देखेंगे जो ऑप्शन मिल रहा है उस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहला वहाँ पर लिखा होगा आपको सिलेक्ट आइटम, आपको सिलेक्ट आइटम पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको उस ऐप्स को सिलेक्ट करना है जिन ऐप को आपको वहाँ लेके जाना है। तो लाइक मैं यहाँ पर इतनी सारी ऐप्स हैं, मैं कोई सी भी ऐप्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ जो मुझे वहाँ पर लेके जाना है। उसके बाद होगा क्या दोस्तों, आप देख सकते हैं इतनी सारी मैंने ऐप सेलेक्ट कर ली हैं, अब मुझे उसको कहीं भी ले जाना है। तो आप देखेंगे मैंने जिस ऐप्स को सिलेक्ट करा है, अब उस, उस कोई सी भी ऐप्स को जिन ऐप्स को सिलेक्ट करा है किसी ऐप को आपको उंगली रखनी है तो आप देखेंगे अब सारी ऐप आपकी इकट्ठी हो चुकी हैं, आपको दिख रहा होगा। अब जहाँ पर भी आपको लेके जाना है वो वहाँ पर इकट्ठे आप देखेंगे, यहाँ पर जैसे मैंने यहाँ छोड़ूंगा तो इकट्ठे सब जितनी की जितनी यहाँ पर आ जाएंगी। आप जितनी चाहे ऐप्स को ऐसे मूव कर सकते हैं ईजिली, जिससे आप उसको ईजिली एक्सेस कर पाएंगे। एक चीज़ और कर पाएंगे, अगर आप चाहते हैं कि लाइक कैसे वापस आपने उसको क्लिक करके रखा, यहाँ सेलेक्ट करा और ये चार पांच ऐप जितनी भी ऐप्स है आपने सेलेक्ट कर ली, लाइक फ़ोटोज़ की, सोशल साइट्स की, जो भी हो। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, उनका एक फ़ोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। आपको दिख रहा होगा ऊपर की तरफ एक ऑप्शन दिख रहा है फोल्डर क्रिएट करने का। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे, जितनी भी आपने ऐप सेलेक्ट करी है आप देखेंगे सब फोल्डर में आ गई है। और यहाँ पर आपको फोल्डर का नाम डालने को बोल रहा है, आप फोल्डर का नाम डाल देंगे और वो फोल्डर में ऐड हो जाएगी। आप देख सकते हैं ये फोल्डर बन चुका है क्योंकि ये विदाउट नेम मैंने डाल दिया था। अब यहाँ पर आप जो नाम डालना चाहे डाल सकते हैं और ये वहाँ पर आप फोल्डर से ईजिली उसको एक्सेस कर पाएंगे, जो कि बहुत ही शानदार फीचर या टिप है। उसके बाद दोस्तों मैं तीसरा बताने वाला हूँ, वो भी बहुत ही शानदार, जो मुझे सबसे बेस्ट लगता है दोस्तों। होता क्या है दोस्तों, कभी कभार हमें क्या रहता है, हमें क्या रहता है कभी कभार सेकंड्स देखना रहते हैं, क्योंकि कुछ वॉच वॉच टाइम ऑन नहीं करना चाहते, क्योंकि वॉच टाइम ऑन करने में बहुत टाइम लगता है। बहुत क्विकली हमें किसी चीज़ का मेज़र करना है या किसी चीज़ को हमें मेज़र करके रखना है वॉच टाइम के थ्रू, तो सेकंड भी आपको चाहिए रहते हैं। ये तो मिनट्स दिख रहे हैं, आपको दिख रहा होगा, ये मेरे लॉक स्क्रीन पे देखेंगे तो आपको आवर्स एंड मिनट दिखते हैं। आपको सेकंड कैसे देखें ईजीली, तो आपको सिंपली करना क्या है, ये जो आपका वॉच टाइम दिख रहा है ना, यहाँ पर आपको टाइम दिख रहा है, आपको सिंपली उस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे आपका टाइम भी चल रहा है, सॉरी आवर्स भी चल रहा है, मिनट भी चल रहा है और सेकेंड भी चल रहा है। और नीचे आपको आपका जो वीक का डे है वो दिख रहा होगा एंड आपको डेट दिख रही होगी। तो बहुत ही शानदार, आप इजीली उसको एक्टिवेट कर पाएंगे। बस उसको बनाए रखने के लिए आपको यहाँ पर बार बार जब उसकी लाइट जाए, अगर आप किसी चीज़ को यहाँ पर मैनेज कर रहे हैं तो आपको सिंपली उसको यहाँ से रख लेना है ताकि ईजिली आप उसको यूज़ कर सकें। बहुत ही शानदार है। कभी कभार क्या होता है, हम किसी का टाइम देखना चाहते हैं कि हमने कितनी देर में क्या चीज़ कंप्लीट करी या कोई भी चीज़ हो, इत-, इतनी देर लगी, इतने सेकंड लगे, तो आप उसको इसलिए ईजिली यूज़ कर सकते हैं, जो कि बहुत शानदार फीचर है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों बताने वाला हूँ क्या होता है samsung के मोबाइल में। आपको पता होगा हैंगिंग के लोग कहते हैं कि हैंगिंग का बहुत इशू रहता है क्योंकि बैकग्राउंड में बहुत सारी ऐप्स चलती रहती है, तो उनको ईजिली कैसे क्लोज़ करें ताकि मोबाइल बहुत ईजिली फ्री फ्रीली चलता रहे। तो आप देखेंगे दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक मैंने एक देखेंगे विजार्ड डाल रखा है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे विजार्ड में पूरी चीज़ें बता रहा है, कितने एमबी का, कितने जीबी का मेरा मोबाइल है, कितनी स्पेस है मोबाइल में और कितनी रैम यूज़ है और कितनी बची हुई है, और लास्ट मैंने कब उसको आप देखेंगे यहाँ पर ऑप्टिमाइज़ करा है। सारी डिटेल आपको दिख रहा होगा कब मैंने ऑप्टिमाइज़ करा। आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ ऑप्टिमाइज़ पे क्लिक करेंगे और जितनी भी आपकी बैकग्राउंड्स पे प्रोसेस चल रही होगी वो क्लियर हो जाएगी। आप देखेंगे यहाँ नीचे एक मैसेज भी आएगा जब पूरा कंप्लीट होगा, और यहाँ देखते हैं आप नीचे कंप्लीट हो गया है, अब थोड़ा स्पेस फ्री हो गया है और अब चलने में भी ईजी रहेगा। अभी ये वाला विजार्ड को कैसे एक्सेस करेंगे, इस विजार्ड को एक्सेस करने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ थोड़ी देर उसको क्लिक करके रखना है। यहाँ देखेंगे आपको नीचे विजार्ड वाला ऑप्शन मिल रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है विजार्ड्स पे, एंड यहाँ पर जाना है आपको डिवाइस केयर वाला है। पहले इधर आएंगे तो आप फर्स्ट यहाँ पर रहेंगे, आपको यहाँ स्वाइप करना है, यहाँ डिवाइस केयर वाला ऑप्शन मिल रहा होगा, ऑप्टिमाइज लिखा हुआ है, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे आ चुका है, आप उस पर क्लिक करके रखेंगे और ये नीचे की तरफ आ जाएगा।
आप ब्लैक एंड वाइट चाहते हैं जैसा भी उसको यूज़ कर लीजिए और वहाँ पर वो आ जाएगा। आप देख सकते हैं आपको ऐसे सही दिख रहा होगा तो आप इसका ईजिली यूज़ करके अपने मोबाइल की जो भी जो हैंगिंग का है उसको थोड़ी देर क्लोज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद जो बताने वाला हूँ वो भी बहुत ही कमाल का है, स्पीड टू टेक्स्ट वाला फीचर। उसका कैसे मैं आपको ले चलता हूँ अपने कोई से भी, आपको अपने व्हाट्सएप पे ले चलता हूँ एक चैट पे, वहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ उस फीचर का कैसे यूज़ कर पाएंगे। लाइक मैं आ गया यहाँ पर, यहाँ पर मैंने अपनी कोई सी भी चैट खोल ली, मैंने खुद की पर्सनल मेरी एक चैट है, लाइक मैंने अपना एक ग्रुप खोल लिया। अब यहाँ पर मुझे कुछ टाइप करना है तो मैं ऐसे ऐसे करके टाइप करूँगा जिसमें बहुत टाइम लगता है। अब मैं आपको एक फीचर बताने वाला हूँ कैसे आप यहाँ पर स्पेस को क्लिक करके रखेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ऑप्शन हो गया है, चालू हो गया है। अब मैं यहाँ पर इसको इस पर क्लिक कर दूँगा तो आप देखेंगे वहाँ टाइप होता जाएगा। देखिएगा आप, हेलो हेलो हेलो, आप देख रहे होंगे यहाँ पर टाइप हो चुका है। हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप, वो सब चीज़ें वहाँ पर आप टाइप होती जाएंगी, जैसा आप बोलेंगे वहाँ पर लिखता जाएगा। ये बहुत ही अच्छा है, जब आपको लिखने में ज़्यादा कुछ लंबा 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 लिखना हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ब्लॉगिंग करना हो या कुछ भी ऐसा लिखना हो तो आप इसको यूज़ करके वहाँ पर लिख सकते हैं। हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप, लिखिए हेलो। इनकरेक्ट इसलिए हो रहा है क्योंकि मैं बीच में से मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ, थोड़ा सा प्रॉब्लम से चल रही है। अब देखिएगा आप वो पूरी तरह से काम कर रहा होगा। हेलो, अभी देखिए अब इजीली वहाँ पर चलने लगा हुआ है। सारी चीज़ें जो कि मैं बोल जा रहा हूँ वर्ड टू वर्ड वहाँ पर टाइप होते जा रहा है। तो इसको आप यूज़ कर पाएंगे। इसको सेटिंग को ऑन कैसे करेंगे उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है अपने अपने samsung कीबोर्ड में। कीबोर्ड में जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ जाना है सेटिंग में, कि samsung कीबोर्ड की सेटिंग में। सेटिंग में जाएंगे आप, यहाँ पर जाएंगे स्वैप एंड टच वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर जाना है आपको touch and hold space bar पे। यहाँ पर आपको वॉइस इनपुट पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जब बाहर आएंगे आप कोई से भी विंडो पे जहाँ पर आपको टाइप करना है या फिर स्पीक करना है, आप सिंपली वहाँ क्लिक करेंगे और स्पेस बार को थोड़ी देर दबा के रखेंगे तो आप देखेंगे ये ओपन हो चुका है और वहाँ से आप स्पीक टू टेक्स्ट का फीचर यूज़ कर पाएंगे बहुत ही शानदार तरीके से। दोस्तों जो कि अब लास्ट स्टेप बताने वाला हूँ जो कि बहुत ही शानदार मुझे लगती है, उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है अपने यहाँ पर अपने मोबाइल के कैलकुलेटर के ऊपर है, ये कैलकुलेटर की टिप बताने वाला हूँ दोस्तों। यहाँ पर क्या होता है, कभी अगर हमें किसी चीज़ का इंचेस करना होता है या मीटर से हमें सेंटीमीटर निकालना होता है या बहुत सारे हमें कुछ करना रहता है तो आपको बहुत दिक्कत आती है, करेंसी कन्वर्ट करना रहता है तो बहुत सारी दिक्कत आती है क्योंकि बहुत ईजी बहुत ईजिली नहीं हो पाता। तो उसके लिए आपको samsung का जो कैलकुलेटर है इसमें ऑटोमेटिक आपको दिया होता है, नॉर्मली बस आपको फिलअप करना और आपका वहाँ पर रिजल्ट आ जाएगा। कैसे, आपने यहाँ पर samsung कैलकुलेटर ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आप यहाँ देखेंगे यहाँ पर एक स्केल बना हुआ आपको दिख रहा होगा, सेकंड नंबर पे बीच में ये स्केल बना हुआ, आपको स्केल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे यूनिट कन्वर्टर ओपन हो चुका है। Area, length, temperature, volume, mass, data, speed, टाइम, मतलब कितना कुछ दिया। लाइक आप देखेंगे कितने ईजिली चलता है। लाइक मैंने ऊपर डाला साठ मिनट, साठ सेकेंड, तो उसने फट से ले लिया कितने आवर्स। अभी मैंने यहाँ पर जैसे यहाँ पर मैंने डाल दिया मिनट, साठ सेकंड में एक मिनट। अब मैंने यहाँ पर फट से डाला पाँच सौ। आप देखेंगे कितना क्विकली वर्क करता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। मैंने उसको खुद यूज़ करके देखा है। लाइक मैंने ऊपर डाला एक हज़ार चौबीस, तो नीचे कितना आ गया एक एम बी, क्योंकि के बी से एम बी में कन्वर्ट हो रहा है। तो आपको दिख रहा होगा कितनी क्विकली रिजल्ट आ रहा है। जैसे मैं यहाँ पर डाल दूंगा एम बी में डालता हूँ, ऐसा कुछ नहीं कि आपको ऊपर ही लिखना है, आप नीचे भी, भी लिखेंगे। जैसे मैंने ट्वेंटी फाइव एम बी डाला तो आप देखेंगे ऊपर किलो बाइट्स का उसका फट से आंसर आ गया। तो आप यहाँ पर बहुत ईजिली यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ देखेंगे करेंसी भी आ जाएंगे तो करेंसी का भी ऑप्शन मिल जाएगा आपको। बहुत सारे यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, सबका यूज़ करके आप ईजिली कैलकुलेशन कर सकते हैं बहुत ईजिली। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा दोस्तों। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा होगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।